हे गाइस मैं हूँ RAONE RAONE Stock Market में आप सभी का स्वागत है। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे एक पेनी स्टॉक के बारे में, जिसका नाम है GACM Technologies Limited. Stock का प्राइस है डेढ़ रुपए के आसपास और पिछले पाँच दिन के रिटर्न चेक कर सकते हैं, बाईस परसेंट की तेजी आ चुके हैं इस स्टॉक में। इस कंपनी के लिए बहुत बड़ी अच्छी खबर है, जो भी खबर है कंपनी के लिए एज वेल एज शेयरहोल्डर के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो ऐसी कौन सी खबर है पूरे डिटेल में देखने वाले, उसके बाद चेक करेंगे नेक्स्ट टारगेट के सच में जो स्टॉक है दस रुपये के आसपास जा सकता है कि नहीं, इस वीडियो में कवर करेंगे। कंपनी का बिजनेस, कंपनी में इन्वेस्ट करने का रिस्क क्या है, फायदा क्या है, पूरे डिटेल में देखने वाले। लेकिन वीडियो के स्टार्टिंग में डिस्क्लेमर, जो भी स्टॉक ले रहे तो खुद का स्टडी जरूर कीजिए, डायरेक्ट किसी के वीडियो को ब्लाइंडली फॉलो मत कीजिए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं कंपनी का बिजनेस। कंपनी का बिजनेस समझना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जो कंपनी है सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी सेक्टर में काम करते हैं, इन शॉर्ट जो आईटी सेक्टर रहता है इस सेक्टर में कंपनी काम करते हैं। अलग अलग टाइप के सॉफ्टवेयर बनाना, उस रिलेटेड सर्विसेज प्रोवाइड करने का कंपनी का मेन बिजनेस है। कंपनी का बिजनेस एक डिमांडिंग बिजनेस है। अभी तो फिलहाल इंडिया और पूरे वर्ल्ड में इस सेक्टर की चर्चा बहुत ही ज़्यादा है। ये तो होगा इनका बिजनेस। अब जान लेते हैं कंपनी के फंडामेंटल। बहुत सारे लोग यहाँ पे इस पॉइंट को इग्नोर करते हैं, इसके वजह से खराब स्टॉक में अटकते हैं। तो आप लोग चेक कर सकते हैं कंपनी का मार्केट कैप है 136 करोड़ और जो रिटर्न इक्विटी है 15% के आसपास है, डिविडेंड यील्ड है 0%। तो कंपनी के फंडामेंटल बहुत ही कमजोर है क्योंकि कंपनी बहुत ही छोटी है। नेक्स्ट है कंपनी की बैलेंस शीट। कंपनी के ऊपर कर्जा कितना है वो चेक कर लेते हैं। स्पेशली छोटे कंपनी का कर्जा चेक करना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। कंपनी का लॉन्ग टर्म का कर्जा है लगभग 8 करोड़ के आसपास है और जो शॉर्ट टर्म का कर्जा है 0 करोड़। इन शॉर्ट कंपनी का टोटल जो कर्जा है 7.85 करोड़ पकड़ के चल सकते हैं। जो कर्जा है देखा जाए तो ज़्यादा है क्योंकि कंपनी के साइज बहुत ही छोटे, सिर्फ और सिर्फ 136 करोड़ है। ये तो गए कर्जे के बारे में। नेक्स्ट पैरामीटर है कंपनी का प्रॉफिट। पिछले 5 साल का प्रॉफिट है। कंपनी का प्रॉफिट 2019-20 में बहुत ही ज़्यादा यहाँ पे उनको घाटा हो रहा था, उसके बाद थोड़ा बहुत इनका घाटा कम हो चुका है। अभी तो फिलहाल सिर्फ 1 करोड़ का घाटा हो चुका है। अगर आने वाले साल में अगर कंपनी प्रॉफिट दिखाते इस साल और नेक्स्ट साल तो वापस से स्टॉक के प्राइस में जंप देखने के लिए मिल सकती है। ये तो होगा इनका प्रॉफिट। नेक्स्ट है होल्डिंग के बारे में चेक कर लेते हैं अभी। तो यहाँ पे चेक कर सकते हैं सबसे ज़्यादा इस स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करने वाले पब्लिक, क्योंकि पेनी स्टॉक है। पेनी स्टॉक में हमेशा आप लोग चेक करेंगे तो पब्लिक यानी छोटे इन्वेस्टर का इन्वेस्टमेंट बहुत ही ज़्यादा रहते हैं और जो बाकी है फॉरेन इन्वेस्टर, डोमेस्टिक इन्वेस्टर और जो प्रमोटर है उनका इन्वेस्टमेंट है सिर्फ और सिर्फ 9% के आसपास। देखा जाए तो खराब साइन है, उनका इन्वेस्टमेंट रहना बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि पब्लिक में छुपे रहते हैं ऑपरेटर, तो ऐसे स्टॉक को मैनिपुलेट भी कर सकते हैं। नेक्स्ट है एक्चुअल न्यूज़ के बारे में।
जो है यहाँ पे आप लोग पढ़ सकते हैं, जो कंपनी के प्रमोटर हैं इन्होंने थोड़ा बहुत अपना स्टेक है इस कंपनी में बढ़ा है, ऐसा ब्रेकिंग न्यूज़ है। इसके से स्टॉक लगातार भाग रहा है। इसके अलावा और एक न्यूज़ है, कंपनी को 100 करोड़ का एक ऑर्डर मिला है बहुत ही बड़ी कंपनी से। तो आप लोग चेक कर सकते हैं, यहाँ पे MSK Technology करके कंपनी जो IT sector में काम करते हैं, इनकी तरफ से यहाँ पे जो छोटी कंपनी है GACM Technologies, इनको 100 करोड़ का ऑर्डर मिल चुका है। बहुत ही बड़ी बात है इस कंपनी के लिए। 100 करोड़ में से जो कंपनी का कहना है कि उसमें से 50 से 60% मार्जिन है। तो आप सब सोच सकते हैं छोटे कंपनी के लिए 50-60% का मार्जिन 100 करोड़ में से एक अच्छा साइन माना जाता है स्टॉक मार्केट में। इसी न्यूज़ को पकड़ते जो स्टॉक है लगातार भाग रहा है पिछले 10 दिन से। यही एक रीज़न है स्टॉक में तेजी आने का। आप जान लेते हैं यहाँ पे नेक्स्ट टारगेट क्या हो सकता है, क्या सच में जो स्टॉक है दस रुपये के आसपास जा सकता है कि नहीं। देखिए इसका जो जवाब है, पेनी स्टॉक में देखा जाए तो ऑपरेटर बहुत ही ज़्यादा रहते हैं। ऐसे स्टॉक को लगातार यहाँ पे दस रुपये के आसपास भगाएंगे, वापस से वहाँ से गिराएंगे, वापस से दो से तीन रुपये के आसपास लाएंगे। तो ऐसे स्टॉक में कैसा रहता है, न्यूज़ के ऊपर चलने वाले स्टॉक्स रहते हैं। अगर कुछ अच्छी खबर आती है तो स्टॉक लगातार भागेंगे, लेकिन कुछ बुरी खबर आती है तो स्टॉक वापस से गिर भी सकता है। तो आपको क्या करना है, कभी भी ऐसे स्टॉक में सीखने के लिए पैसा लगाना चाहिए। अभी तो फिलहाल आपको स्टॉक मिलेगा नहीं, क्योंकि लगातार अपर सर्किट लग रहा है। जब भी अपर सर्किट लगता है लगातार पाँच परसेंट चार परसेंट का रोज के दिन, वहाँ पे आपको कोई भी बाय ऑर्डर नहीं मिलेगा, आपका ऑर्डर कैंसिल हो जाएगा। जिस दिन यहाँ पे ऑपरेटर अपना माल बेचना चालू करेंगे तो स्टॉक गिर सकता है, क्योंकि अभी जो इसका डिमांड बहुत ही ज़्यादा है, तो आपको स्टॉक मिलना मुश्किल है। अगर मिल भी गया तो स्टॉक वापस से गिरना चालू हो जाएगा। तो कभी भी ऐसे स्टॉक में सीखने के लिए पैसा लगे, डायरेक्ट हेवी investment मत कीजिए। ये तो था आज के वीडियो पे छोटे से कंपनी के लिए। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर सकते हैं और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर सकते हैं।